Udaariyaan की बात करें तो शो में आप सभी ने देखा कि सरताज ने किस तरीके से जो नेहमत है उसे घर से बाहर निकाल दिया, उसे कह दिया कि तू चोरनी है और तू यहाँ नहीं रह सकती, तूने मेरी घड़ी चुराई है। यहाँ पर नेहमत चली तो ज़रूर जाती, लेकिन जाते जाते नेहमत ये कहती है कि निम्मो आंटी को सच मत बताना, कह देना कि मैं अपने घर चली गई हूँ। यहाँ निम्मो आंटी बहुत गुस्से में आ जाती जब उन्हें पता चलता है कि सरताज ने नेहमत को निकाल दिया है। तो वहीं एकम ने हरलीन के लिए बहुत लड़ाई की और सबसे यही कहा कि अगर आइंदा से हरलीन के बारे में कोई भी एक शब्द भी कुछ भी कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हरलीन अब एकम के साथ ही है। उसने कह दिया है कि नेहमत के साथ जो तुमने किया, नेहमत ने सह लिया, लेकिन मैं नहीं सहूँगी। तुमने मेडिकल रिपोर्ट सामने रखी थी, ये बात मुझे मालूम है। वेल, ये सब तो हुई आज की कहानी, लेकिन कल के एपिसोड में आप देखेंगे कि किस तरीके से एकम और हरलीन की दोस्ती बढ़ रही है। तो दोनों एक दूसरे के साथ है, दोनों कहीं जा रहे हैं और गाड़ी खराब हो जाती है और दोनों गाड़ी को धक्का दे रहे हैं। यहाँ पर हरलीन कहती है एकम से, देखते हैं कि हमारी गाड़ी कब चलेगी, ये गाड़ी तो कभी ना कभी चल ही जाएगी। तो वहीं नेहमत को पुलिस वाले पकड़ लिए हैं और वो कहते हैं कि तू वही है ना, वो जितने भी गुंडे थे उनके साथ तू थी। यहाँ पर नेहमत कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी एक लेडी पुलिस नेहमत के ऊपर हाथ उठाने वाली होती है, तभी सरताज आता है और रोक लेता है और कहता है कि ये वो नहीं है, इसे मैं जानता हूँ। और फिर सरताज नेहमत को वहां से ले जाता है और सरताज फिर नेहमत को वहां से लेकर चला जाता है। देखना दिलचस्प है कि आने वाले अपकमिंग एपिसोड में आपको और कौन से नए ट्विस्ट देखने को मिलेंगे।